बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि एक्सेल के अंदर watermark किस तरीके से लगाया जाता है। तो watermark बेसिकली होता क्या है ये हम सबसे पहले जानेंगे। अगर आपकी कंपनी जो है एक बिल फॉर्मेट तैयार करती है और उस बिल फॉर्मेट को किसी दूसरी कंपनी को अगर बेचना चाहती है या आप उसको प्रिंट निकालना चाहते हैं तो watermark एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वो आपकी कंपनी को प्रेजेंट करता है। अभी watermark किस तरीके से लगाया जाता है, चलते हैं हम अपनी स्क्रीन की तरफ। तो सबसे पहले देखें यहाँ पर जो है मेरे पास एक बिल फॉर्मेट यहाँ पर रेडी है। अब इस बिल फॉर्मेट के अंदर आपको watermark लगाना है। Watermark लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आप यहाँ पर जो है वो इंसर्ट पे जाएंगे। इंसर्ट पे देखें यहाँ आपको जो नजर आ रहा है हेडर एंड फुटर का ऑप्शन, इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है वो हेडर का फंक्शन जो है वो एक्टिव हो जाएगा। अब इस हेडर फंक्शंस के अंदर जब आप एक्टिव होंगे तो टॉप पर जो डिजाइन का टैब है वो आपके पास भी एक्टिव हो जाएगा, एक एक्स्ट्रा टैब आपके आपको मिल जाता है। अब यहाँ देखें आपके पास ऑप्शन नजर आ रहा है पिक्चर्स, इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो वर्क ऑफलाइन पे आपने क्लिक करना है और जहां आपके पास watermark की फाइल होगी आपने उस लोकेशन पे चले जाना है। अब जैसे मैंने watermark का यानी कि एक लोगो जो है यहाँ पर फाइल मैंने पहले सेव करके रखी हुई है, तो ये मैंने इसको करवा दी इंसर्ट। जैसे ही मैंने इसको इंसर्ट करवाया, अभी देखिए मेरे पास जो है यहाँ पर कुछ इस तरीके से पिक्चर लिखा हुआ आ रहा है। जैसे ही मैं हेडर वाले सेक्शन से बाहर आ जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है वो मेरा watermark आ चुका है। अगर हम थोड़ा सा स्क्रीन को जूम आउट करते हैं तो देखें, अभी देखें watermark की जो पोजिशन है वो आपको टॉप पे नजर आ रही है। अगर आप चाहते हैं कि watermark आपको सेंटर में नजर आए तो आपको क्या करना है, दोबारा से आपने जो है वो हेडर पे क्लिक करना है और हेडर पे क्लिक करने के बाद जो है आपने यहाँ पर क्या करना है कि ये जो आपके पास एंड लिखा हुआ है इस एंड से पहले आपने कर्सर रखना है और आपने एंटर करना है। अब जितना एंटर करेंगे उतनी ही जो है पोजीशन watermark की नीचे आती जाएगी। अब आपको ये चेक कर लेना है कि इस पोजीशन पे सेट है या नहीं। तो जैसे ही आपको जो है watermark चेक करना हो तो आप अपने जो है हेडर से बाहर आ जाएंगे। जैसे ही बाहर आएंगे तो अब आप देख सकते हैं कि आपका watermark जिस पोजीशन में आपको चाहिए आप वहां पर अगर आ गया है तो ठीक है, वरना आप जितना एंटर करना चाहें आप कर सकते हैं। अभी फिलहाल मैं इसी पोजीशन पे रखूंगा। अब देखिए watermark तो मैंने ऐड कर लिया है। अब ये watermark देखें अभी मूव नहीं हो सकता क्योंकि मैंने इसको हेडर में ऐड किया है। और अब एक चीज और यहाँ प्रॉब्लम आती है कि अगर watermark आप ऐड तो कर लेते हैं लेकिन उसके ऊपर जो कुछ लिखा हुआ होता है वो आपके watermark से मर्ज हो जाता है। अब मैं चाहता हूं कि watermark थोड़ा सा मुझे लाइट करना है, तो कैसे करेंगे, आपने दोबारा से हेडर के ऊपर क्लिक करना है और डिजाइन वाले टैब में चले जाना है। यहाँ आपके पास ऑप्शन है फॉर्मेट पिक्चर, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ से आप watermark का साइज भी या जो है कम और ज्यादा कर सकते हैं, हाइट और विड्थ सेट करके। इसके अलावा आप पिक्चर्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके पास जहाँ कलर लिखा हुआ है उसी के सामने देखें ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर ऑटोमेटिक लिखा हुआ है। यहाँ से आप चेंज कर देंगे वॉश आउट। वॉश आउट पे आपने क्लिक करना है, उसके बाद आप इसको कर देंगे ओके। जैसे ही आप ओके करेंगे तो अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि आपका watermark जो है बहुत ही लाइट हो चुका है। अब आप चाहें इसको प्रिंट करें या इसकी फाइल डायरेक्ट किसी और कंपनी को ट्रांसफर कर दें, अब ये watermark आपकी कंपनी को प्रेजेंट कर रहा है। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का हमारा टॉपिक जरूर समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया।